भी चारी एक बड़ी ख़बर क्यों और बड़ी च्वानकारी उस भी चवापको बता देते हैं दिल्ली से आ रही है कॉंग्रेस वाकिंग कमीटी की बैटक अख्यारी आप अप इया पर दे दे।े श्वारा क्निति की बैटक पर देदें और आज तैह हो जाएगी नए अध्यक्ष की तारीक जी अमीडिया के जरिये नहीं सीधे मुझे मुझसे बात करें इस बात पर उन्होंने जिक्रिया आपर किया अध्यली से बड़ी कबार आज तैह हो जाएगी नए अध्यक्ष की तारीक है वो यहां पर तैह हो जाएगी इस वक्त की बड़ी खबर आ रहे हैं बड़ी जानकारी आपको यहां पर बता रहे हैं तो Congress Working Committee CWC की बैठक जो है फिलाल जारी है और जानकारी यहां पर आपको यहां पर बता दे सोनिया और राहूल गांधी बैठक पे मौझूद हैं तो सोनिया गांधी का G23 पा निश्वाना बिना नाम लिए G23 पा निश्वाना साधा है और अध्यक्ष के रूप में पूरी तरह सक्री हूँ क्योंकि बार-बार इस सवाल अध्यक्ष को लेकर यहां पर उठाए जाते हैं आज तैह हो जाएगी नए अध्यक्ष की तारी इस बात का जिक्र भी यहां पर किया गया है तो मीडिया के जरीए नहीं सीधे मुझे बात करें स्पर्श सर्मा समवाता माई साथ जो गए है जाज जनकारी के साथ स्पर्श फिलाल लासी डेवनुसी की बैठक जो है वो जारी है और जाहिर तोर पर अब पूरी पूरी नजरे इस बात पर ठीकी है कि क्योंकि सोनिया गांदी ने खुलकर इस बात का जिक्र कर दिया है कि जल्द ही नए अद्यक्ष के एरान के जो तारीक है वो तै कर दी जाएगी इस बैठक के बात देखे बिलकुल कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक इस बक चल रही है लगबग देड़ गंटे से जादा हो गया इस बैठक को चलते वी और सबसे बड़ा बयान जो अभी तक निकल कर इस वर्किंग कमेटी की बैठक से सामने आया है वो कॉंग्रेस की जो अंतरी मद्यक्षा सोनिया गांधी की तरफ से निकल कर सामने है उन्होंने साफ तोर पर बिना नाम लेते वे जो जी ट्वंटी थी के नेता थे उन्हों पर निशाना साथ है उन्होंने साफ तोर पर इस फष्ट किया है कि मैं ही जो है अभी कॉंग्रे कमिटी की बैठक में दिये गए थे उसमें कहा गया है याद होगा पिछले दिनों कपिल से बलकी बात करें तो उनकी तरफ से प्रेस कानफरेंस करी गई थी उसमें साफ तो पर यह पता ही नहीं चलता है कि कॉंगरेस पार्टी में अभी मोजूदा अध्यक्ष कोन है उसके आफ़ तोर पर निशाना भी साधा है कि जो अध्यक्षपत को लेकर जो तमाम चीजे चलती वी नजराती है जो नेता बयान देते वे नजराते हैं उनके लिए मैं बता दू कि मैं ही पूर्ण काली का ध्यक्ष हूँ और मैं ही जो है पूरी तरीके से अभी अध्यक्षपत पर जो है सक्रिय हूँ इसके अलावा अगर हम बात करें क्योंकि कई सारे एजंडर इस बैठक में देखने को मिल रहे थे तो उसमें अगर आज जो आने वाले समय में संगठन के चुनाव होने वाले जिसके बाद पूर्ण काली कध्यक्ष जो है चुना जाएगा तो उसके बार खाने में उसको यहां से किस तरीके से ठीक किया जाए क्योंकि अभी राज्यो में जो सिती बनीविती खासका अगर बात पंज़ाब की की जो है वहाँ पर भी अभी फिलाल यही समझा जा रहा है कि सब चीज़ें शान्त हो गई है और अब सब कुछ ठीक है लेकिन अब आग कॉंग्रेस वरकिंग कमेटी की बैठक में तमाम बड़े नेता शामिल होते हैं इसमें कॉंग्रेस के जो नैशनल एजेंडे होते हैं उनको लेकर चर्चा की जाती है अंदरोनी विवाद हो गए कॉंग्रेस के या फिर किस तरीके से आने वाले चुनाओं में जो कॉंग्रे जो है देखने को मिल रहे हैं लखिमपुर में जो इंसिडेंट हुआ था वो बीजेपी की मानसिक्ता जो है दर्शाता वा नजर आता ये जो है सोनिया गांदी ने कहा है इसके अलावा गर हम बात करें तो जिस तरीके से तमाम जो एसेट्स हैं भारत के आचा है वो जो तमाम क तो इसके अलाब आजेफा है इसके अलावा आने वाले सुनाओं में किस तरीके से कौंग्रेस मजबूती के साथ जो है चौनाओं में बेजा कर दिया है के बैठक के लिए अब सबसे पहले जो है कॉंग्रेस आ के जो संगठन मास अचीवे केसी विनुकोपाल वो अपनी बात रखते वे नज़र आएंगे और फिर उसके बाद अलग-अलग नेताओं को जो है बोलने का मोका दिया जाएगा जिसमें हम देखेंगे कि जी 23 के जो नेता है वो किस तरीक ऐसे अपने बयान जो है वो रखते हुए यहां पर नज़र आएंगे जा रहा है इस बारे में कोई ऐसी चर्चाएं हो रही हैं परिवार का नाम जो है इसमें सबसे आगर निकल कर सामने आता है लगातार हमने देखा कि कॉंग्रेस के आज जो कर वरकिंग कमिटी की बैठकती उससे पहले कई जो कारेकरता भार आये वे ते वो रहूल गांधी के नाम को लेकर जो है नारे भी लगाते वे नजर आ रहे ते ऐसे में राहूल गांधी है प्रेंका गांधी वाड़ रहा है अला कि राहूल गांधी ने साफ तोर पर कहा कि मैं जो है अध्यक्ष नहीं बनना चाहता हूँ इसके अलावा कांग्रेस के गांधी परिवार से इतर कौन वहाँ पर नेता हो सकता है उसको लेकर आज देखने वाली बात रहेगी लेकिन निश्चित तोर पर कई सारे एजेंडे जो है इस बैठक के लिए है तो लेकिन जब संगठन के चुनाओ के गोशना होगी उसके बा बाब जो दिसके जब यह बैठक यहाँ पर की जा रही है तो पांच नेता यहाँ पर क्यों नहीं आए इस बारे में भी अभी चर्चा जो है वो यहाँ पर की जाएगी क्या आखिर कारण क्या रीजन है वो इस बारे में खुल कर सामने आप आए हैं क्या आँ देखिए ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है पाँच नेता शामिल नहीं है क्योंकि सब के अपने-अपने एजन्डे थे कई नेता जो है जो शामिल नहीं हुए वो उसमें से बिमार जो है देखने को मिल रहे हैं जिसमें पूर प्रदान मंत्री जो डॉक्टर मनमोहन सिंग ह उनकी तब्याद जो है खराब है वो एम्स में भरती है इसके अलावा जो एक्स सीयम रह चुके हैं और अब मौझूदा जो है सांसाद है दिगविजा सिंग उनकी आज जो है कही ना का इसी तरह के की परिस्थिति आती तो ऐसे में तमाम नेताओं ने पहले ही जो है इस प्रक आप से आगे भी अपडेट इस कवर पर लेते रहेंगे बहुत बहुत शुक्रिया इस परशर्मा इस अमाम जादकारी के लिए और एक